नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sgr education में। और आज आपकी क्लास नंबर 23। मैंने जैसा कि कहा था संडे को दो क्लासेस दूंगा, ये दूसरी क्लास है। उम्मीद करता हूँ आपको ये टाइम से मिल जाएगी और आप अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। हमारी क्लासेस के क्वेश्चन के स्टैंडर्ड को हमारे सारे सब्सक्राइबर्स जो रेगुलरली देखते हैं वो ये जानते हैं कि क्वेश्चन का स्टैंडर्ड बहुत बेहतरीन होता है हमारी क्लासेस में, और हम इसे बनाए रखने की पूरी कोशिश करेंगे। उस कोशिश में आप लोगों को हाथ ये बटाना है कि आप लोगों को ये बताना है कि कौन से क्वेश्चन हम आगे करें और कौन कौन से कॉन्सेप्ट्स को आगे हम क्लियर करें। जैसा कि आप जानते हैं मैं अनअकैडमी पे भी एक वेरीफाइड एजुकेटर हूँ। आप मुझे जाके वहाँ फॉलो कर सकते हैं नवीन साग प्रोफाइल पे। आप नवीन साग सर्च कीजिए और यहाँ पर मुझे फॉलो कर लीजिए। वहाँ आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज़ हैं, उनका बेनिफिट ज़रूर लीजिए। अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा अच्छा बनाइए, specially for the students commerce और मैनेजमेंट के जो स्टूडेंट्स हैं वहाँ उनके लिए बहुत अच्छे कोर्सेज़ हैं। HRM का कोर्स जो आज आ गया है वो देखिए, इको का कोर्स है और मार्केटिंग में जो लेसन्स ऐड हुए हैं वो भी देखिए अगर नहीं देखे हैं तो। और साथ ही साथ Paper 1 के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक बहुत अच्छा कोर्स है जिसमें आपको 10 क्वेश्चन कराता हूँ और कॉन्सेप्ट कराता हूँ एक, तो वो भी फॉलो कर लीजिए। और आज की क्लास को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। पहला question, two earthquakes A and B happen to be of magnitude. दो अर्थक्वेक आते हैं, एक 5 का और एक 6 का, और उसके बाद रिक्टर स्केल पे उसे पैमाना उसका 5 और 6 होता है। अब अगर आपको याद ना हो या पता ना हो तो चार्ल्स एफ रिक्टर, उनके नाम पे रिक्टर स्केल बना था जिन्होंने खोज की थी, और बेनन गटनबर्ग, इन दोनों ने ये खोज की थी और रिक्टर स्केल इसको नाम दिया गया था भूकंप के पैमाने को नापने का। The ratio of the energies release by EBEA will be approximately, क्या होगी रेशियो ऑफ एनर्जी अगर 5 और 1 6 का भूकंप आया है तो फॉर्मूला लगा लीजिएगा लॉग ए अपॉन में बी का, तो आपको वैल्यू मिल जाएगा 32, that is third option. आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2। दूसरे क्वेश्चन में कहते हैं which of the following represent the renewable natural resources. कौन सा कॉम्बिनेशन ये बताता है कि रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्सेज जो हैं वो कौन से हैं? फर्टाइल सॉइल, फ्रेश वाटर या नेचुरल गैस, क्लीन एयर या फॉस्फेट या biological diversity, fishes, fertile oil और फ्रेश वाटर, या फिर ऑयल, फॉरेस्ट एंड टाइड्स। तो देखिए जो आपका फिशेज है, फर्टाइल सॉइल है और फ्रेश वाटर है, ये रिन्यूएबल रिसोर्सेज के जो रिन्यूएबल नेचुरल रिसोर्सेज हैं उन्हें रिप्रेजेंट करता है। ये कॉम्बिनेशन किस तरीके से करता है ध्यान से सुनिएगा कि कुछ ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जिन्हें रेप्लेशंस कर दिया जाता है रैपिड नेचुरल साइकिल्स के थ्रू, मतलब कि वो दोबारा पैदा हो जाते हैं, जैसे कि ऑक्सीजन फोटोसिंथेसिस से, फ्रेश वाटर वाटर साइकिल से, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट जैसे कि फूड, फिशेस, टिम्बर जो होते हैं आपकी लकड़ी होती है, उन्हें किससे होता है? नेचुरल साइकिल से, वो भी दोबारा आ जाते हैं। सोलर एनर्जी जो आपकी कंसिडर की जाती है as an renewable human time scale पे, जो कि इनएग्जॉस्टिबल होती है, और उसे क्या लगता है, it is expected that sun will last at least 6.5 billion years तक ये जो सूर्य है वो रहने वाला है, और वो एनर्जी आपकी रिप्लेशंस होती रहती है। रिप्लेशंस का मतलब है कि सबसे पहले तो आपको मैं स्पेलिंग बता दूं, अगर मैं इसको प्रोनाउंस आपको सही नहीं समझ पा रहे हो, REPLENISHED मतलब कि जो दोबारा बन जाए, रिन्यूएबल ही समझ लीजिए अगर रेप्लेनिश नहीं समझते हैं तो। उसके बाद आपके आते हैं सम अदर रिन्यूएबल रिसोर्सेज, जैसे कि जिन्हें रिन्यू किया जा सकता है, नेचुरल प्रोसेसेस जैसे फॉरेस्ट है, ग्रासलैंड ग्रास है, वाइल्ड एनिमल्स हैं, फिशेज हैं, फ्रेश एयर है, वाटर है, फर्टाइल सॉइल है। तो ये क्या करते हैं, नेचुरल साइकिल्स के थ्रू अपने आप को दोबारा रेप्लेनिश कर देते हैं या रिन्यूएबल कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 पे चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन कहता है the factors are the most important, which कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है anthropogenic activities of the environment को लेके, population, affluence per person, land per person, या फिर आपका पॉपुलेशन, एफ्लुएंस पर पर्सन और the technology use for exploiting resources, या फिर आपकी atmospheric conditions, population and forest cover, या फिर पॉपुलेशन, फॉरेस्ट कवर और लैंड अवेलेबल पर पर्सन। ये इन्वायरमेंट का एक काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस कम ही मिलते हैं आपको अरिहंत ट्रूमैन में या जो भी रीजनल बुक्स होती हैं उनमें। इसका आंसर होगा बच्चों सेकंड, क्योंकि जो पॉपुलेशन है और एफ्लुएंस पर पर्सन और technology use for exploiting resources है, यही वो फैक्टर्स हैं जो सबसे ज़्यादा क्या कर रहे हैं, these are the factors which are most important in determining the impact किस पे, एथनोपोजेनिक एक्टिविटीज़ पे इन्वायरमेंट की सबसे ज़्यादा इफेक्ट डालती है पॉपुलेशन और एफ्लुएंस पर पर्सन और टेक्नोलॉजी यूज़ की जाती है जो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं हम रिसोर्सेज को। चौथा क्वेश्चन जो कि बहुत ईजी क्वेश्चन है कि सेशन ऑफ the parliament को कौन समन करता है, आपका प्रेसिडेंट करता है, प्राइम मिनिस्टर करता है, लोकसभा का स्पीकर करता है, या फिर स्पीकर ऑफ the Lok Sabha और राज्यसभा दोनों मिलके करते हैं। तो देखिए हमेशा याद रखिएगा स्टैटिक लर्निंग का क्वेश्चन है, सीधी सीधी लर्निंग है कि सेशन ऑफ the parliament को समन करता है आपका president. First is the correct answer. पांचवा क्वेश्चन है कि सिविल सर्विसेज का दिन कब मनाया जाता है। सिविल सर्विसेज आपका 21 अप्रैल को मनाया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, हमें याद रखनी चाहिए। स्टैटिक लर्निंग है, सीधा का सीधा याद कर लीजिए, कोई निशानी बना लीजिए कि बोर्ड एग्जाम के दौरान या बोर्ड एग्जाम के बाद सिविल सर्विसेज डे आता है। मार्च में लगभग अप्रैल में एग्जाम होते हैं, तो 21 अप्रैल एक डेट है आपके सिविल सर्विस डे की। सिक्स क्वेश्चन है, साउथ एशिया यूनिवर्सिटी कहाँ पर सिचुएटेड है? कोलंबो में, ढाका में, नई दिल्ली में या काठमांडू में? बड़ा ईजी सा सवाल है, नई दिल्ली में आपकी साउथ एशिया यूनिवर्सिटी है। उम्मीद करता हूँ गाइज आपको आज की क्लास अच्छी लगेगी। कल आपके लिए कॉमर्स और मैनेजमेंट के साथ साथ Paper 1 की 2 क्लासेज आएंगी। अनअकैडमी पे मैंने HRM का कोर्स ऐड कर दिया है, नहीं देखा है तो देख लीजिए। सारे के सारे लिंक आपको जो प्लेलिस्ट के हैं अनअकैडमी के हैं वो डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी। Bye bye, take care guys.